नमस्कार, आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं सिंहभूम की खबरों पर।
ग्रामीण विकास विशेष प्रमंडल की ओर से सदर प्रखंड अंतर्गत टोंटो पंचायत की सुफलसाई से पूर्णिया जाने वाली सड़क पर मछुआ बस्ती में पुलिया का निर्माण होगा। यह पुलिया लगभग एक करोड़ बहत्तर लाख की लागत से बनेगी। इसका शिलान्यास परिवहन मंत्री दीपक बिरुआ ने विधिवत पूजा अर्चना के बाद नारियल फोड़कर किया। पुलिया बनने की खबर पाकर ग्रामीणों में खुशी देखी गई। ग्रामीणों ने मंत्री के प्रति आभार प्रकट किया। दर्जनों गांवों को जोड़ने वाली वर्षों पुरानी यह पुलिया काफी जर्जर हालत में थी। यह पुल बनने के बाद लगभग एक दर्जन गांवों के निवासियों के लिए सुगम यात्रा की सुविधा होगी। मौजूदा पुलिया यात्रियों के लिए परेशानी का सबब रही है, खासकर बरसात के मौसम में और अक्सर दुर्घटनाएं होती रहती है। नए पुलिया से क्षेत्र में सुरक्षा और संपर्क में सुधार होने की उम्मीद है। इस दौरान मंत्री ने कहा कि जनता का सहयोग मिला और वे क्षेत्र में विकास को गति देंगे। उन्होंने यह भी कहा कि आने वाले समय में भी इस विधानसभा क्षेत्र का समुचित विकास होगा। इस मौके पर सतीश बांड्रा, राजू सुंडी, सुमी पूर्ति, दिनेश पूर्ति समेत अन्य उपस्थित थे। वज्रपात की चपेट में दो फुटबॉल खिलाड़ियों की मृत्यु के बाद मंत्री दीपक बिरुआ ने घर पहुंचकर स्वजन को सांत्वना दी और विभाग से मिलने वाली आर्थिक मदद दिलवाने का भरोसा दिलाया। सदर प्रखंड के कुंदूबेड़ा गांव निवासी रामाय पूर्ति और घनश्याम पूर्ति की गुरुवार शाम गांव में ही मैदान पर फुटबॉल खेलने के दौरान वज्रपात की चपेट में आकर मृत्यु हो गई थी, जबकि राउकन पूर्ति झुलसकर घायल हो गया था। मंत्री ने मृतकों एवं घायलों के घर जाकर स्वजन को ढांढस बंधाया और घटना पर गहरा दुख व्यक्त किया। उन्होंने विभाग से मिलने वाली आर्थिक मदद दिलाने का भरोसा भी दिलाया है। साथ ही क्रियाक्रम एवं घायलों का इलाज हेतु अपनी ओर से आर्थिक सहयोग राशि प्रदान किया। इस मौके पर मृतकों के परिजन समेत काफी संख्या में ग्रामीण मौजूद थे।
आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ। तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।